Hello students, welcome to physics classes. Class first year के वेक्टर एनालिसिस चैप्टर के सातवें लेक्चर में आज हम vector product of two vectors यानी दो सदिशों का सदिश गुणनफल के बारे में पढ़ेंगे। तो पिछले लेक्चर में हमने देखा कि दो वेक्टरों को आपस में जब गुणा करते हैं तो जो गुणनफल है वह अदिश आता है, तो उसे हम कहते हैं स्केलर प्रोडक्ट। ठीक उसी तरह से जब दो VECTORS को मल्टीप्लाई करने पर जो प्रोडक्ट है, उसका गुणनफल है, वह वेक्टर क्वांटिटी आती है, तब हम उसे कहते हैं कि VECTOR PRODUCT of VECTORS। तो VECTOR PRODUCT में अगर दो वेक्टर ए और बी दोनों एक दूसरे से थीटा कोण पर इंक्लाइंड है तो इनका क्रॉस प्रोडक्ट या vector product A cross B equals to A B sine theta into unit vector N. यह यूनिट वेक्टर एन वेक्टर ए और वेक्टर बी का जो प्लेन होगा उस प्लेन के परपेंडिकुलर होगा। जैसे अगर हम यहाँ आप सपोज कर लें कि वेक्टर ए की दिशा इधर है, वेक्टर बी की दिशा इधर है, तो ए और बी का जो प्लेन है, तल है, यह इस स्क्रीन का तल या इस बोर्ड का तल होगा, क्योंकि ये एक्स हो गया और ये वाई हो गया। तो इसका मतलब है कि इसकी जो डायरेक्शन है यह इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ऐसे होगी, प्लेन के परपेंडिकुलर। तो जो यूनिट वेक्टर एन है, this is perpendicular to the plane containing both the vectors A and B. A और बी दोनों के परपेंडिकुलर होगा। जैसे बल आघूर्ण torque tau equals to R cross F, R cross F ये जो है एक वेक्टर क्वांटिटी है। कोणीय संवेग J equals to R cross P। इसी तरह कोणीय वेग तथा रेखीय वेग में संबंध vector V equals to vector omega cross vector R। इसी तरह कोणीय त्वरण तथा रेखीय त्वरण में संबंध, ये vector A equals to vector alpha cross vector R। सदिश गुणनफल के कुछ गुण हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ VECTOR PRODUCT। तो क्या-क्या हैं? सदिश गुणनफल क्रम विनिमेय नियम का पालन नहीं करता है, अर्थात ए क्रॉस बी की वैल्यू जो है बी क्रॉस ए के बराबर नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? ए क्रॉस बी में आपको जो वैल्यू मिलेगी A cross B equals to A B sine theta into unit vector N, वह ए और बी के तल के लंबवत होगा। बी और ए में, बी क्रॉस ए में B A sine theta into unit vector N जो होगा वह यूनिट वेक्टर एन इसके अपोजिट डायरेक्शन में होगा।
सदिश गुणनफल वितरण नियम का पालन करता है। This obeys distributive law means A cross B plus C equals to vector A cross vector B plus vector A cross vector C. यदि किसी भी एक सदिश को किसी अदिश से गुणा कर दें तो सदिश गुणनफल भी उसी अदिश से गुणा हो जाता है। अर्थात अगर वेक्टर ए में अगर हम m से मल्टीप्लाई कर दें तो एम ए हो गया वेक्टर इंटू वेक्टर बी। अब मल्टीप्लाई करने पर ये मिलेगा m times vector A B sine theta into unit vector n। तो अब ये पूरे में m से मल्टीप्लाई हो गया। यदि थीटा की वैल्यू जीरो है या 180 डिग्री है तो a cross B equals to zero, क्योंकि A B sine theta sine zero, sine zero की वैल्यू जीरो होती है। इसी तरह से साइन 180 इसकी वैल्यू भी जीरो होती है, तो A cross B equals to zero होगा, अर्थात दोनों वेक्टर समांतर होंगे। तो अब ये कंडीशन भी बन गई कि जब दो वेक्टर समांतर होंगे तब हम फाइंड करते हैं A cross B equals to zero. जैसा कि DOT PRODUCT में हम लोग फाइंड करते थे कि अगर दोनों एक दूसरे के लंबवत हैं तब हम निकालते थे A dot B equals to zero. अब इसी तरह से ये ऑर्थोगोनल यूनिट VECTORS के टर्म में आप देखेंगे तो वेक्टर एक्स, वाई और जेड के अलांग जो यूनिट वेक्टर है आई, जे और के है। आई और जे के बीच 90 डिग्री, वाई और जेड के बीच में 90 डिग्री, जेड और एक्स के बीच में 90 डिग्री। तो अब यहाँ पर हम इसका आई क्रॉस आई सेल्फ का अगर निकालते हैं तो आई क्रॉस आई मीन्स हो गया unit vector one, unit vector one into sine zero, I के आई के साथ बनेगा जीरो, तो साइन जीरो हो गया, साइन जीरो की वैल्यू जीरो अर्थात जीरो। तो I cross I equals to zero, इसी तरह J cross J equals to zero, K cross K equals to zero. लेकिन आई क्रॉस जे क्या होगा, तो I cross J equals to unit vector इसका वन और ये भी मैग्नीट्यूड वन इंटू साइन 90, आई और जे के बीच में जो एंगल बनेगा वह 90 डिग्री होगा। तो साइन 90, साइन 90 की वैल्यू 1 इंटू यूनिट वेक्टर आएगा। तो जो यूनिट वेक्टर होगा वह किधर होगा, आई जे के परपेंडिकुलर। तो आई की दिशा इधर है, जे की दिशा इधर है, तो इसके परपेंडिकुलर किधर हुआ, जे डायरेक्शन में, अर्थात के, यूनिट वेक्टर के। तो I cross J equals to unit vector K. इसी तरह J cross K equals to unit vector I, K cross I equals to unit vector J. जैसा कि इस फिगर से आप देखें कि अगर आई का जे में क्रॉस प्रोडक्ट निकालते हैं तब मिलेगा के, जे का के के साथ मिलेगा आई, के का आई के साथ तो मिलेगा जे। अगर यह एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है। अगर इसे क्लॉकवाइज डायरेक्शन में निकालेंगे तो इसकी जो डायरेक्शन होगी वह अपोजिट होगी। Means I into K equals to minus J, K into J equals to minus I, J into यानी J cross I equals to minus unit vector K. तो डायरेक्शन इसकी जो है रिवर्स हो जाएगी। अब अगर वेक्टर ए और वेक्टर बी इसके कंपोनेंट के फॉर्म में दिए गए हैं तो अगर vector A equals to A X I plus A Y J plus A Z K, vector B equals to B X I plus B Y J plus B Z K, तो अब इसकी जो वैल्यू होगी कितनी होगी, तो इसे हम जो है मैट्रिक्स से जो है सॉल्व करते हैं। तो A cross B equals to, ये आप देख रहे होंगे matrix I J K A X A Y A Z B X B Y B Z, यानी वेक्टर ए में आई जे के का जो कोफिशिएंट है A X A Y A Z और बी में B X B Y B Z, ये हम ऐसे लिख लेते हैं। अब इसे एक्सपेंड करते हैं, तो एक्सपेंड करने के लिए आई जे के के रेस्पेक्ट में अलग-अलग हम निकालेंगे। तो जिसके रेस्पेक्ट में निकालते हैं उस रो और कॉलम को छोड़ देते हैं। तो जैसे हम फाइंड करेंगे आई से शुरू करते हैं, तो आई से जब शुरू करेंगे तो ये देखिए आई वाले रो, ये रो हट गया और आई वाला कॉलम, ये कॉलम हट गया, तो बचा क्या, A Y A Z B Y B Z, और इसे जो है हम इस तरह से लिख लेंगे A Y A Z B Y B Z I के रेस्पेक्ट में। इसके बाद सेकंड में आए, आइए, तो सेकंड में जे के रेस्पेक्ट होगा, तो जो इसका एक्सपेंशन होता है ये होता है प्लस माइनस प्लस। अगर इधर से भी देखेंगे तो प्लस माइनस प्लस, यानी पहला प्लस दूसरा माइनस तीसरा प्लस, इस तरह से होता है। तो सेकंड में हो जाएगा माइनस जे माइनस जे, तो जे वाले कॉलम को और जे वाले रो को छोड़ देंगे, तो यहां बचेगा A X A Z B X B Z. इसे हम यहां पर ऐसे लिख लेंगे A X A Z B X B Z plus unit vector K. अब के के लिए देखें तो के के लिए आप यह रो और यह कॉलम छोड़ देंगे, तो A X A Y B X B Y, A X A Y B X B Y, ये हमने लिख लिया। अब इसे जो है सिंप्लीफाई कर लेंगे, तो equals to I times A Y into B Z minus A Z into B Y minus J times A X B Z minus A Z B X plus unit vector K A X B Y minus A Y B X.
अब ये तो हो गया एक्सपेंशन के फॉर्म में, लिख दिया हमने एक्सपेंडेड फॉर्म में। अब यहाँ पर हम ये भी कर सकते हैं कि इस माइनस को प्लस कर दें, तो जब इसे प्लस करेंगे तो ये टर्म रिवर्स हो जाएगा। A Z B X minus A X B Z अगर लिखते हैं तब यहाँ पर हम प्लस लिख देंगे। तो इस तरह से इसके एक्सपेंडेड फॉर्म में ये हमें मिल गया। अब इसके कुछ एप्लीकेशंस मीन्स इसका जो न्यूमेरिकल्स है, कुछ न्यूमेरिकल आप देखें कैसे सॉल्व करते हैं। यदि vector A equals to three I plus three J minus three K और B equals to seven I minus five J plus two K हो तो vector A cross vector B ज्ञात कीजिए। तो vector A three I plus three J minus three K और vector B seven I minus five J plus two K. अब इसे इस फॉर्म में आप लिखेंगे तो vector A cross vector B equals to ये matrix I J K A X A Y A Z B X B Y B Z. अब आई जे के को ऐसे लिख लेंगे, A X A Y A Z के लिए आप क्या देखेंगे, आई का कोफिशिएंट फर्स्ट में, तो ये हो गया ए एक्स, ये हो गया ए वाई और ये हो गया ए जेड। अब यहाँ पर इसे हम लिख लेंगे। इसी तरह से ये हो गया B X seven B Y minus five B Z plus two, ये लिख लिया। फिर इसे एक्सपेंड करेंगे तो एक्सपेंड करेंगे तो आई और ये हो जाएगा three minus three minus five two minus J, और फिर ये जे वाला और ये रो कॉलम हट गया तो ये three minus three seven two ये लिख लिया हमने। के के रेस्पेक्ट में तो के के रेस्पेक्ट में ये छूट जाएगा और ये छूट जाएगा तो बचेगा three three seven minus five, ये लिख लिया। अब इसे सिंप्लीफाई कर लें तो I into three into two six हो गया, और फिर इसके बाद होगा यहाँ पर माइनस, फिर इन दोनों का मल्टीप्लाई, तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन माइनस माइनस प्लस, तो इसका मल्टीप्लीकेशन माइनस प्लस फिफ्टीन आया। अब माइनस साइन पहले से है तो सिक्स माइनस फिफ्टीन हो गया, माइनस जे थ्री टू जा सिक्स और सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, माइनस ट्वेंटी वन, एक माइनस पहले से है तो ये हो गया plus, plus unit vector K three five जा माइनस फिफ्टीन माइनस सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। अब इसे आप जो है सिंप्लीफाई कर लेंगे तो A cross B equals to minus nine I minus twenty seven J minus thirty six K. किसी घूर्णन गति करते हुए पिंड पर बल F equals to two I plus three J minus four K newton तथा स्थिति vector position vector R equals to minus two I minus three J plus four K metre से प्रदर्शित है। पिंड पर कार्यरत बल आघूर्ण का मान ज्ञात कीजिए। तो आर की वैल्यू दिया गया है और एफ की वैल्यू दी गई है। बल आघूर्ण के लिए एक फार्मूला होता है tau equals to R cross F. तो आर क्रॉस एफ, अब इसमें आप ये ध्यान देंगे कि पहले एफ दिया गया और फिर आर दिया गया है, और जो फार्मूला होता है वो आर क्रॉस एफ होता है, तो जो पहले लिखा जाता है यह पहले रो में आएगा, मतलब पहली रो में तो आई जे के हो गया, लेकिन सेकेंड रो में आर का A X A Y A Z का टर्म आएगा और लास्ट में जो है ये एफ का। तो अब यहाँ से आर, आर से A X A Y A Z की वैल्यू यहाँ पर हम पुट कर लेंगे, तो ये माइनस टू माइनस थ्री और फोर आ गया। B X B Y B Z ये एफ से पुट कर लेंगे तो ये टू थ्री और माइनस फोर, और फिर इसे आप सिंप्लीफाई करेंगे उसी मेथड से, तो यहाँ पर मिल जाएगा tau equals to zero. Means यहाँ पर जो टार्क लग रहा है इस बल के कारण वह टार्क की वैल्यू होगी शून्य, जीरो होगा। दो वेक्टरों vector A two I plus three J minus four K तथा vector B four I minus J plus three K के लंबवत एकांक वेक्टर ज्ञात कीजिए। लंबवत एकांक वेक्टर, तो लंबवत के लिए आपको क्या फाइंड करना होता है? लंबवत के लिए क्रॉस प्रोडक्ट, तो ए क्रॉस बी। तो हम ये यहाँ पर सपोज कर लेते हैं कि एक हमारा वेक्टर है सी, तो वेक्टर सी जो है उसे फाइंड करना है। तो वेक्टर सी है क्या? ए क्रॉस बी है, लेकिन क्वेश्चन में पूछा है कि इन दोनों के लंबवत एकांक वेक्टर ज्ञात कीजिए, यूनिट वेक्टर। तो जो सी निकलेगा वेक्टर उसका जो है यूनिट वेक्टर, तो यूनिट वेक्टर फाइंड करने के लिए vector unit vector equals to vector C upon mod of vector C. तो सबसे पहले आप क्या निकालें, vector C equals to A cross B, vector A cross vector B. तो अब इसे आप वैल्यू पुट करेंगे तो ए की value two three minus four, B के लिए four minus one and three, और फिर हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे। तो जब इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो वेक्टर सी की वैल्यू आ गई five I minus twenty two J minus fourteen K, vector C मिल गया। अब वेक्टर सी का मैग्नीट्यूड, तो वेक्टर सी का मैग्नीट्यूड फाइंड करने के लिए आई जे के के कोफिशिएंट का स्क्वायर करके अंडर रूट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा इसका मैग्नीट्यूड फाइव का square plus minus twenty two का स्क्वायर प्लस माइनस फोर्टीन का स्क्वायर, और इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये twenty five plus four eighty four plus one ninety six total आ गया अंडर रूट सेवन जीरो फाइव। अब ए व बी के लंबवत एकांक vector C cap equals to vector C upon vector C का मैग्नीट्यूड, तो वेक्टर सी हो गया five I minus twenty two J minus fourteen K और इसका मैग्नीट्यूड हो गया under root seven zero five. अब इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि five upon under root seven zero five I minus twenty two upon under root seven zero five J minus fourteen upon under root seven zero five unit vector K के फॉर्म में भी हम लिख सकते हैं।
किसी समांतर चतुर्भुज की दो आसन्न भुजाएँ vector A two i plus three j plus k तथा B i minus two j plus three k द्वारा प्रदर्शित है। इस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल है वह किसके बराबर होगा? इसकी दो आसन्न भुजाएँ वेक्टर ए और वेक्टर बी हैं, यानी इधर अगर होगा वेक्टर ए तो ये होगा वेक्टर बी, और इसमें जो है हम इसका क्षेत्रफल फाइंड कर रहे हैं। तो समांतर चतुर्भुज को हम दो पार्ट में ब्रेक कर सकते हैं। तो दो पार्ट में अगर ब्रेक करें तो हम यहाँ पर फाइंड करते हैं one upon two base into height, और फिर सेकेंड पार्ट का भी one upon two base into height. तो इस तरह से दोनों को ऐड करने पर सिंपली हमें मिल जाता है mod of vector A cross B, यानी वेक्टर ए क्रॉस बी का मॉड निकाल लें तो वह समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल होगा। तो vector A cross vector B equals to ये formula I J K A X A Y A Z B X B Y B Z. अब ऊपर के इक्वेशन से जो वेक्टर ए और वेक्टर बी की वैल्यू है, इससे जो है A X A Y A Z B X B Y B Z की वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर लेंगे। तो यहाँ से मिल गया A X two A Y three और A Z one, B X one B Y minus two and B Z three, ये वैल्यू पुट कर दिया। फिर इसे एक्सपेंड कर लेंगे। तो एक्सपेंड करने के लिए अब हम बार बार उस फार्मूले को न लिख करके हम सीधे ऐसे करेंगे, आई इंटू इसको छोड़ देंगे और इसको छोड़ देंगे, थ्री थ्री जा नाइन और minus minus two into one तो माइनस टू, ये प्लस हो जाएगा तो नाइन प्लस टू। जे के रेस्पेक्ट में तो ये हो गया जे और ये छूट जाएगा तो टू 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 थ्री जा six minus one into one one, तो six minus one plus unit vector k, k के रेस्पेक्ट में तो ये आप इसे छोड़ दीजिए और इसे छोड़ दीजिए, तो क्या हुआ टू माइनस टू, तो ये मल्टीप्लाई किया तो माइनस फोर और ये हो गया माइनस थ्री। तो अब इस तरह से मिल गया eleven I minus five J minus seven K. तो वेक्टर ए क्रॉस बी का मॉड मीन्स जो वेक्टर मिला है उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड, तो मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो यहाँ पर आई जे के के कोफिशिएंट का स्क्वायर करके अंडर रूट, तो आई का कोफिशिएंट 11 का स्क्वायर, जे का कोफिशिएंट माइनस फाइव का स्क्वायर प्लस के के कोफिशिएंट माइनस सेवन का स्क्वायर, तो 11 का स्क्वायर 121 माइनस फाइव का स्क्वायर 25 माइनस सेवन का स्क्वायर 49, टोटल हो गया 195। अतः समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होगा अंडर रूट 195 वर्ग मात्रक, क्योंकि यूनिट तो हमें यहाँ पता नहीं है लेकिन एरिया है तो यह स्क्वायर यूनिट में आएगा, तो हम यहाँ पर लिख लेंगे इसका वर्ग मात्रक या स्क्वायर यूनिट।